हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों यहाँ पे MES के पदों पर भर्ती निकाली गई है, यानी कि मिनिस्ट्री इंजीनियर सर्विस के पदों पर, यानी कि यहाँ पे आपको बता दिया जाए इंडियन आर्मी की मिनिस्ट्री इंजीनियर सर्विस के पदों पर बहुत ही अच्छी बहाली यानी कि भर्ती निकल के आ चुकी है। आप सभी को यहाँ पे दिखा दिया जाए जो कि ऑफिशियल वेबसाइट पर आप सभी के लिए ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। फॉर्म को कैसे फिल करना होगा, कैसे इस फॉर्म को आवेदन करना होगा, डाउनलोड कैसे आप कर पाएंगे इंडियन आर्मी की ऑफिशियल वेबसाइट है यानी कि MES की ऑफिशियल वेबसाइट से कैसे डाउनलोड करना होगा, फॉर्म को कैसे फिल करना होगा, सारी जानकारी आप सभी को बताएंगे। खुली भर्ती दोस्तों निकल के आ चुकी है, फॉर्म को फिल करके भी आप सभी को दिखाएंगे, बस वीडियो के साथ लास्ट तक बने रहिएगा। क्या क्या दस्तावेज यानी कि क्या क्या डॉक्यूमेंट आपके लगेंगे, किस राज्य और जिले के कैंडिडेट इस फॉर्म को आवेदन कर पाएंगे, सारी जानकारी आप सभी को दी जाएगी। दोस्तों बस वीडियो को टोटल कंप्लीट देखते रहिएगा, तभी सभी क्वेश्चन के डाउट आपके क्लियर हो पाएंगे। आप सभी को एक ज़रूरी बात बता दें कि जो कैंडिडेट यानी कि जो कैंडिडेट यहाँ पे इस चैनल पर नए नए आए हैं यानी कि नए वॉच कर रहे हैं, वो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को जरूर दबा लें। दोस्तों सभी कैंडिडेट के लिए ये भर्ती निकाली गई है। आइए बिना टाइम को ऑफिशियल नोटिफिकेशन पर यानी कि ऑफिशियल वेबसाइट के ऑफिशियल नोटिफिकेशन पर आपको लेके चलते हैं। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे दोस्तों, जो कि सबसे पहले आप सभी को यहाँ पे बता दिया जाए, आप देख पा रहे होंगे MES के पदों पर जो भर्ती निकाली गई है, इसमें टोटल यहाँ पे 16,580 पदों पर भर्तियाँ निकाली गई हैं। पोस्ट नेम यहाँ पे ग्रुप सी के पदों पर भर्ती निकाली गई है। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे जेई सिविल, जेई EMA के पदों पर भर्ती निकाली गई है। इसी प्रकार से आप दोस्तों भर्तियों को भी चेक कर पाएंगे। आपको यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे सुपरवाइजर, LDC, स्टोनो के पदों पर भर्ती, इसी प्रकार से आप भर्तियाँ भी चेक कर पा रहे होंगे। यहाँ पे दोस्तों आइए सभी को बता दिया जाए, ये जो भर्ती निकाली गई है ये आपको कैटेगरी वाइज आपको बताएंगे। तो यहाँ पे जॉब कैटेगरी आप देख पा रहे होंगे जो कि डिफेंस जॉब है। यहाँ पे जॉब लोकेशन आपको पता ही है, जो कि ऑल इंडिया के सारे कैंडिडेट इस फॉर्म को आवेदन भी कर पाएंगे। Who can apply, all India के सारे कैंडिडेट इस फॉर्म को आवेदन कर पाएंगे। एग्जाम सेंटर आप देख पा रहे होंगे ऑल ओवर इंडिया, यानी कि इंडिया के किसी भी कोने में आपकी जॉब कहीं भी लग जाएगी। एग्जाम सेंटर भी आप अपनी मर्जी से चूज करके एग्जाम दे सकते हैं। जेंडर यहाँ पे मेल एंड फीमेल यानी कि दोनों कैंडिडेट इस फॉर्म को अप्लाई यानी कि आवेदन कर पाएंगे। यहाँ पे एप्लीकेशन मोड ऑनलाइन माध्यम से इस फॉर्म को आवेदन कर पाएंगे। और यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म फीस के बारे में आपको बता दिया जाए तो जनरल कैंडिडेट के लिए और ओबीसी कैंडिडेट के लिए फ़ीस बिल्कुल फ्री है। अभी तक फ़ीस निर्धारित नहीं की गई है, क्योंकि दोस्तों आपको बता दिया जाए फ़ीस यहाँ पे निर्धारित भी की जाएगी तो ज़्यादा से ज़्यादा सौ रुपये आपके लाभ यहाँ पे लगेंगे। S C S T candidate के लिए फ़ीस बिल्कुल फ्री है। पेमेंट मोड के बारे में आपको बता दिया जाए तो आप देख पा रहे होंगे जो कि credit card, debit card, net banking के माध्यम से पेमेंट को आप जमा कर पाएंगे। इस भर्ती की एज लिमिट के बारे में बता दिया जाए आपको तो मिनिमम एज अठारह वर्ष और मैक्सिमम एज तीस वर्ष के बीच के कैंडिडेट इस फॉर्म को आवेदन कर पाएंगे। एज में रिलैक्सेशन यानी कि एज में छूट भी आप सभी को दी जाएगी। S C S T candidate को पाँच वर्ष का छूट और ओबीसी कैंडिडेट को बिल्कुल तीन वर्ष का छूट दिया जाएगा।
पे स्केल यानी कि इस भर्ती की सैलरी के बारे में बात कर लिया जाए तो आपको बता दिया जाए इकतालीस हज़ार सात सौ रुपये से उनहत्तर हज़ार एक सौ रुपये प्रति मंथ इस भर्ती में सैलरी भी आप सभी को दिया जाएगा। एजुकेशन क्वालिफिकेशन सिंपल और सिंपल बारहवीं के पास भी कैंडिडेट इस फॉर्म को आवेदन कर पाएंगे। कोई भी बैचलर डिग्री नहीं मांगी है दोस्तों, सिंपल और सिंपल बारहवीं के पास कैंडिडेट इस फॉर्म को आवेदन कर पाएंगे। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे हर सब्जेक्ट में कम से कम तीस से चालीस परसेंट मार्क्स आपके होने चाहिए दसवीं पास के कैंडिडेट के लिए। और यहाँ पे एलिजिबिलिटी डिटेल्स के बारे में बात कर लिया जाए तो मेन यहाँ पे मेल कैंडिडेट के लिए एक सौ बासठ centimetre, all north Indian zone candidate से जो बिलोंग करते हैं उनके लिए एक सौ साठ सेंटीमीटर की हाइट होनी चाहिए। फीमेल कैंडिडेट की एक सौ बावन सेंटीमीटर की होनी चाहिए हाइट यहाँ पे। और चेस्ट यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे सेवेंटी से लेकर सेवेंटी फाइव के बीच में चेस्ट आपका होना चाहिए। रनिंग टेस्ट के बारे में आपको बता दिया जाए तो रनिंग टेस्ट यहाँ पे चार घंटे में आपको छब्बीस किलोमीटर कंप्लीट करनी होगी जो कि मेल कैंडिडेट है, और जो फीमेल कैंडिडेट है सोलह किलोमीटर यहाँ पे चार घंटे में कंप्लीट करनी होगी। यहाँ पे एम ई एस भर्ती की सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में बात करेंगे तो फिजिकल टेस्ट होगा, रनिंग होगी और यहाँ पे वेट आपका मापा जाएगा, चेस्ट हाइट सब कुछ यहाँ पे आपकी मापी जाएगी। रिटन एग्जाम यहाँ पे लिखित परीक्षा होगी, मेडिकल टेस्ट होगा, लास्ट में आप सभी को फाइनल मेरिट भी बना के दी जाएगी। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बारे में बात कर लीजिए यानी कि फॉर्म को आवेदन करने के लिए क्या क्या दस्तावेज आपके लगेंगे तो photo and signature, light colour background photo आपके पास होना चाहिए। एजुकेशन सर्टिफिकेट वो भी कक्षा आठवीं और दसवीं पास की मार्कशीट आपके पास होनी चाहिए। डोमिसाइल सर्टिफिकेट और कास्ट सर्टिफिकेट यानी कि जाति प्रमाण पत्र और अधिवास प्रमाण पत्र भी आप सभी के पास होना चाहिए। PAN card and Aadhaar card भी आप सभी के पास होना चाहिए। आधार कार्ड किसी भी प्रॉब्लम से नहीं तो आप कोई दूसरा डॉक्यूमेंट लगा के इस फॉर्म को प्रूफ यानी कि आवेदन आप कर पाएंगे। और यहाँ पे आइए इस भर्ती की सबसे ज़रूरी बात बता दी कि कौन कौन से दस्तावेज आपको लगेंगे यानी कि लगने वाले हैं। और यहाँ पे इंपॉर्टेंट डेट के बारे में आपको बता दिया जाए तो स्टार्टिंग डेट इस भर्ती की सोलह अक्टूबर दो हज़ार तेईस है। रजिस्ट्रेशन की लास्ट डेट और पेमेंट जमा करने की लास्ट डेट अभी तक निर्धारित नहीं की गई है। एडमिट कार्ड एग्जाम डेट अभी तक जारी नहीं किया गया है। जैसे ही जारी कर दिया जाएगा तो हम आप सभी को वीडियो के माध्यम से सबसे पहले बताएंगे। आशा करता हूं दोस्तों वीडियो आप सभी को पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करके और नोटिफिकेशन बिल्कुल जरूर दबा लें। जितना हो सके अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिए और जहां कहीं भी इस भर्ती में कुछ भी ना समझ में आया तो कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कर दीजिए, हम आप सभी को रिप्लाई करके जरूर बताएंगे। आज के लिए बस इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।